स्वागत है आपका HCN sports में, मैं हूं नैतिक राज तिवारी। आईपीएल 2012 में सबसे महंगे खिलाड़ी बिकने वाले रविंद्र जडेजा भारतीय टीम के अहम खिलाड़ी बन चुके हैं। बाएं हाथ के इस ऑलराउंडर को खेल के अलावा मैदान के बाहर उनकी जिंदा दिली के लिए भी जाना जाता है। जडेजा को अक्सर सर के साथ संबोधित किया जाता है, लेकिन उन्हें यह उपलब्धि बिल्कुल पसंद नहीं है। जडेजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि असल में माही भाई ने उन्हें 3-4 साल पहले ट्वीट किया था, तब से सर मेरे साथ जुड़ गया है। अगर आप मुझसे निजी रूप से पूछें तो मुझे इस उपलब्धि से नफरत है। मैं सच में इसे नापसंद करता हूं। मैं हमेशा लोगों के साथ लोगों को कहता हूं कि मुझे मेरे नाम से बुलाएं, चाहे वो जड्डू हो या जडेजा। जडेजा ने यह भी कहा कि टीम में कई खिलाड़ी काफी मजाक करते हैं, विराट कोहली उनमें से एक हैं। वह दूसरों की बहुत अच्छी मिमिक्री करते हैं। जडेजा ने कहा कि क्रिकेट ने उन्हें काफी कुछ दिया है। उन्होंने कहा कि इस खेल की वजह से ही वह कई अलग अलग लोगों से मिले हैं और उनसे काफी कुछ सीखा है। गुजरात के शहर जामनगर से आकर दुनिया पर छाने वाले जडेजा ने कहा कि इस तरह का एक्सपोजर उन्हें सिर्फ क्रिकेट की वजह से ही मिल पाया। 2012 में जडेजा आईपीएल नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी बने थे। जडेजा ने कहा कि इससे उनकी आर्थिक स्थिति काफी स्थिर हुई। वह इसे अपने जीवन का अहम हिस्सा मानते हैं। रविंद्र जडेजा भारतीय टीम के मुख्य खिलाड़ी हैं और वो संपूर्ण ऑलराउंडर हैं। वो गेंदबाजी, बल्लेबाजी, फील्डिंग तीनों मामले में जबरदस्त है। टीम India का ये अहम सदस्य आईपीएल में माही की टीम चेन्नई सुपर किंग के लिए खेलता है और धोनी उन्हें बेहद पसंद करते हैं। अब धोनी द्वारा दी गई इस उपलब्धि पर उनका ये बयान माही पर क्या असर डालता है, ये देखने वाली बात होगी। पर जडेजा का साफ तौर पर कहना है कि वो व्यक्तिगत तौर पर सर नाम से बुलाया जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व बल्लेबाज और कमेंटेटर संजय मांजरेकर को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने कमेटी पैनल से बाहर कर दिया है। पिछले साल इंग्लैंड और वेल्स में खेले गए आईसीसी विश्व कप के दौरान संजय ने भारतीय ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा की आलोचना की थी। जडेजा ने सोशल मीडिया पर उनके प्रदर्शन पर सवाल उठाए जाने का करारा जवाब दिया था। दोनों के बीच सोशल मीडिया पर छिड़ी इस जंग की चर्चा होने लगी थी, जिसके बाद उनको हर तरफ से जडेजा पर दिए गए बयान की वजह से आलोचना का शिकार होना पड़ा था। आप इस वीडियो को कैसे देखते हैं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।